हेलो वीवार्ट्स अन्बोक्सिंग इंडिया में आप सब का स्वागत है और मैं हुम्रान आज मेरे पास यह पर जो डिवाइज है यह है वीवो टी वान स्मार्टफोन स्टेरी स्काई कलर में जा दूस्तों काफी बड़िया डिवाइज है बहतरीन फीचर्स के साथ में वीव बॉक्स को अन्बॉक्स कर लेता है उससे बहले चैनल को सब्सक्राइब कर दिए और बड़ जरूर दमाना था कि नोडिविकेशन सबसे पहले आप तक पहुचे और मुझे फॉलो करने के लिए इंस्ट्राग्राम पर नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है वहाँ पर जाके अन्बॉक्स और सबके ओपर यहाँ पर एक सेक्शन देखने को मिल रहा है इसी सेक्शन के अंदर यहाँ पर डुकमेंटीशन वगरा टेंस्पारेंट के इसको वर है और इसके अंदर यह रहा दूस्तों वीवोट थीवान फाइब जी स्मार्टफॉन इसी परडेक्शन के अंदर है इस टेरी स्काइक के लामे में पास यह रिवाइस इसका मीडनाइट कलेक्सी आइस से डाउन यह अलग अलग के लामें यह रिवाइस मार्केन में अपालेबल है इसका लावा इसी बॉक्स के अंदर यहाँ पे एक 44 वाट फ्लस्टर से वीवो का देखने को मिलता ह बहुत ही जेजी तरीके से डिवाइस को चार्ड़ करेगा और यह रहा दूस्तो एक टाइप सी केवल और इसके अंदर एक केन और एक सीम एजक्टर देखने को मिलता है बैसिकली यह सबी बॉक्स कोंटेंट इटी इसी बॉक्स के अंदर दिया गया है और चले फिलहाल इस इस डिवाइस को यहाँ पे निकालते हैं और यहाँ पे निकाल दिया है और कुछ इस तरीके से स्टेरी स्काइखला में मेरे पास यह वीवो टीवान स्मार्टफोन है बहुत ही बड़ी है लुक्स स्मार्टफोन की देखने को मिल रहा है बैक बोडी में यहाँ पे वीवो क बढ़िया भी आई-सी स्मार्पून की ओवराल लुक्स, डिजाइन और बिल क्वैलिटी देखने को मिल रहा है और केमरा यहाँ पर देख सेकतो है सिंगल डियर केमरा लगा हुआ है उसके निचे और 1 एकेमरा है जहाँ डिया गया है यानि ट्रिपल एर के अमरा सेटाप बहुत यह जी तरीके से सजाएगा है डिवाइस के साइड में बोलियों आपने डाउन बटन पावर बटन नीचे के तरफ स्पीकर गिल टाइप सिपोर माइक्रोफॉन 3.5 में मेमोडियों जे कभी शामिल है यहां पर देखा जाए कुछ भी नहीं है और चलिए उपर की दरफ देखते ही यहां पर सिम अठरे दिया गया है और नॉइस कंसलेशन मेक्रोफॉन भी प्रोवाइड कर दिया गया है तो अवर ओल वीवो टीवान स्मार्टफॉन बहुत ही शामदार स्मार्टफॉन है लुक्स बहुत ही बढ़िया है अमेजिंग लुक्स यहां पर देखने को मिलता है और मुझे तो खास करके इसी स्मार्टफॉन की लुक्स डिजाइन बिल कॉलिटी बहुत ज़्यादा पसंदाया है और खास करके यह स्टेरी स्काई केलर अमेजिंग केलर यहां पर देखने को मिलता है वैसे मैं आपको इसी स्मार्टफोन के लुक्सर डिजाइन बिल्को लटी के असा लगा नीचे कोमेंट किरके जरूवत है अगर अगर अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो के लिए लाइक करें और चैनल को अगे इन कर रहा हो कि सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिये अग इस फोन के वेट है और 8.4 mm तिकनेस के साथ यह डिवाइज है और चलिए दूस्तों फिलहाल बात कर लेते हैं इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में यह जो वीडियो स्मार्टफोन है इसमें हमें एक बहुत ही अच्छा क्वालिजी का डिस्प्ले प्रवाइज कर दिया गया है वीडियो की तरफ से वाटर डिवाइज के साथ में यहां पर 6.44 इंचेस का फुल एच्डी प्लास स्क्रीन दिया गया है एम अलड इस्क्रीन का यहां पर उप्यूक किया गया है बहुत ही अच्छा कर वगरा भी देखने को मिल रहा है और फुल एच्छी प्ल वहां इसी स्मार्फोन में 6GB 120 एर्जी इंचरनली स्टॉरेज वरियंट 8GB 120 एर्जी तीन अलग अलग वरियंट है रिवाइस में यहां पर एक्स्टा वांजी वी सॉफ्टर वेज रम भी दिया गया है और यहां पर देख सिक्ट वान टोट एर्जी रॉम 2.4 गीगा हट्च क्लोग स्पीड के साथ में क्वालकम की तरफ से प्रसेसर दिया गया है जो प्रसेसर है क्वालकम स्नाप ड्रगन 680 4G जिफटेट 6NM फबरिगेशन में 2.4 गीगा हट्ट क्लोग स्पीड के साथ इसी स्मार्फोन की प्रसेसर है और यानि जो गेमिंग एक्स्प्रियंस होग जो प्रसेसर है जो डिफाइस के बजट है उस रेंज के हिसाब से बहुत ही अच्छा प्रसेसर है जिसका कारण गेमिंग में बहुत ही ज्यादा हेलफुल ये डिफाइस होगा और इसका लाब बेटरी परफोर्मेंस भी काफी गजब कर रहेगा डिस्प्ले भी काफी बढ़िया है और डिफाइस में फिंगरप्रिंट स्केनर के उपर बात करो तो यहाँ पर इन डिस्प्ल कर दिया है और देख सकते हो बहुत फास्ट काम करता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है अब फिफोर टी वान में फिंगरप्रिंट स्केनर और इसके लबाब फेस अनलोक से भी इस स्मार्टफोन को आप अनलोक कर पाओगे जो काफी फास्ट एंड सिक्यूर भी है और चले द स्मार्टफोन का केमरा है और डिवाइज में यहाँ पर देख सकतो सैल्फी जो है 16 मेगाप्सिल का सैल्फी कुछ केमरा सेमपल यहाँ ने क्लिक किया है इसी स्मार्फ़ून के साथ में बहुत ही अच्छा डीटेल वगड़ा यहाँ पर देकने को मिल रहा है यानी केमरा जो के outdoor and daylight में तो गजब का photography ये smartphone देता है तो overall camera भी इस smartphone में काफी एच्छा दिया गया है price range के इसाब से बहुत ये ज्यादा मैं कहुंगा कि अच्छा camera quality इस smartphone में देखनों मिलेगा और चलिए दूस्तों फिलाल बात कर लेदे इस smartphone की price के बारे में यह जो Vivo T1 smartphone है इसमें तीन वेरियंट है इसका जो वेज़ वेरियंट है वो है 4GB 128 जिसका price इंडिया में रखा गया है 14,499 रुपिस यानि और मॉस्ट 14,500 का device इस smartphone की जो 6GB 120 8GB internal storage variant है उसका price है 15,999 रुपिस और इसी smartphone की 8GB 120 8GB variant का price है 17,999 रुपिस लेकिन जो सबसे ज्यादा अच्छा है और सबसे ज्यादा value for money product है वो है 4GB 120 8GB 14,499 रुपिस आपको अगर 8GB variant खरिदना है तो इससे भी बेटर आपको specifications वाला 18,000 में मिल जाएगा लेकिन 15,500 में one of the best device है यह Vivo T1 इस price point पे one of the best device जिसमें आपको बढ़िया camera lens बढ़िया यह happy display साथी साथ एक flash charge 44 watt का मिलता है और emerald screen मिलता है तो overall देखा जाए कि बहुत यह अच्छा smart phone है यह Vivo T1 और इसी smart phone की stereo blue color को मैंने भी happy unboxing करके आप लोगे साथ share किया है उम्मीद है आप सबको वीडियो जरू पसंदा होगा अगर वीडियो पसंदा है तो प्लीज वीडियो क